हेलो एब्रिवन कल हमने अपनी क्लासे संग्या की लिखे संग्या तक समाप्त का दीती अग हुम संग्या से आगे बढ़ेंगे और संग्या से आगे क्या आएगा सर्वनाम सर्वनाम यानि कि आज का हमारा टॉपिक होगा सर्वनाम सर्व नाम शब्द दो शब्दों से मिलकर बनता है कौन कौन से सर्व प्लस नाम सर्व नाम का शाफिकत क्या है सर्व नाम दो शब्दों से मिलकर बना सर्व और नाम सर्व का अर्थ होता है सर्व का और नाम का अर्थ होता है नाम यानि कि सर्व का नाम अर्था सर्वनाम का अर्थ हुआ सर्व का नाम अब बात आती है कि कोई भी एक शब्द सर्व का नाम कैसे हो सकता है हम इसे सर्व का नाम क्यों कह रहे हैं तो मैंने कर आपको बचाए था कि नाम का संग्या का रत होता है नाम यानि किसी की पैचाम अब उसी संग्या के इस्थान पर जो शब्द हम प्रेयोग करते हैं वह कहलाता है सर्वनाम तो हम सर्व नाम का प्रयोग किसके इस्थान पर करने हैं नाम के इस्थान पर जैसे मैं मैं क्या है एक सर्व नाम हम मैंसे जितने भी लोग हैं हम सभी अपने अपने नाम के लिए मैं का प्रयोग करते हैं तो जो मैं शब्द है प्रॉपर मैं यह हम सभी का नाम बनता है सर्वनाम तो अब आते हम सर्वनाम की परवाशा पर सर्वनाम की परवाशा है परवाशा है संग्या के स्थान पर प्रयोग होने वारे शब्द सर्वनाम कहलाते हैं अर्था किसी के नाम के स्थान पर प्रयोग होने वारे शब्द क्या कहलाते हैं सर्वनाम यह वी सर्वनाम की परवाशा अब आते हैं सर्वनाम की भेद सर्व नाम के भेद सर्व नाम के भेद कितने होते हैं छै छै यहाँ पर थोड़ा सा कन्फिूजन रहता है यहाँ पर हमारा प्रश्टन बदलता है और प्रश्टन के हसाब से हमारा उत्तर भी बदलता है जैसे अगर हमसे पूछा जाता है कि सर्वनाम की कितने भेज होते हैं ये सर्वनाम कितने प्रगार के होते हैं तो हमारा अंज़र सीदे सीदा 6 हो जाता है और 6 कोंगों से होते हैं हो पुरुष वाज़क सर्वनाम निजवाचक सर्वनाम निश्चा वाजग सरुनाओ अनिश्चा वाजग सरुनाओ प्रश्चा वностью सरुनाम हुला हुला हुआ कि और कि प्रश्चाव वाजग निश्चा वाजग सरमद्वाजग आप हमारे प्रश्म वायरा निश्चा वां तट gotten सब्सक्राइब लेकिन अगर हमसे यह पूछ रहता है कि सर्व नाम कितने होते हैं तो हमारा अंसर बदल जाएगा फिर हमारा अंसर हो जाएगा ग्यारा कि सर्व नामा की संख्या कि सर्व नाम की संख्या कितने होती है ग्यारा ठीक एक शब्द से प्रश्नका उत्तर बदल जाता है अब ग्यारा सर्व नाम कों से हैं यह तो छेटे झाल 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 कि यह एक दो कि चार पांच है सब्सक्राइब यह हैं हमारे सर्वनाम सर्वनाम के भीयत कितने होते हैं अच्छ है लेकिन सर्वनाम कि संख्य कितनी है ग्यारा यह ग्यारा हमारे मुख्य सर्वनाम है इसका मतलब यह नहीं है कि हम क्यों ग्यारा सर्वनाम ही पढ़ते हैं इनके अतर्व सर्वनाम नहीं होते हैं ऐसा नहीं है लेकिन जो हमारे मुख्य सर्वनाम है वो यही हैं ग्यारा बाकि इन सबसे बनते चले जाते हैं तो हम सबसे पह पहला सर्वनाम आएगा हमारा पुरुष वाचक सर्वनाम के नाम में पुरुष है इसलिए कई वा ब्रह्म होता है कि शारी पुरुष से सम्भल लेता है बट ऐसा कुछ भी नहीं है तो हम इसकी परवाशा लेते हैं पहले इसका अथ क्या है किसी व्यक्ति के नाम के इस्थान पर प्रयों होने वाला सर्वनाम पुरुष वाचक होता है इसका सीधा साथ क्या है कि जब हम किसी व्यक्ति की बात करते हैं और हम उसका नाम रखते हैं तो सीधी से बाता है वो व्यक्ति वाचक संद्या बन जाता है लेकिन जाम उस वेक्तिवाचक सन्या के इस्थान पर हम उसके नाम के बगले किसी अन्य शब्द का प्रयोग करते हैं तो वह कहलाता है पुरुषवाचक सर्व नाम कैसे हैं जैसे हमें लिखा राम विद्धियाले में पढ़ता है अम मैंने बांगी जायए पर लिखा तो वह कि विध्य अलब में पढ़ता है जब्याले यह वाथ क्लेखा और विद्धियाले में पढ़ता है तो सीडेसी बातने यहां पर जो वहसर्द मेंने प्रयोग किया हुआ है रहे किसे ने किसी वेक्ती के लिए क्यांवार्त पोई वैक्ति होगा। तो यहां पर जो भाए शब्द है वो मेरा कि इसम जएगा। को माँने किसी इत्रल हुआ है वक में मद्सNewet मिल फोइवा दुक। कि कुछी तरह से मैंने लिखा है कि मुझे घर जाना है मुझे घर जाना है इसमें जो मैंने शब्द प्रयोग किया है मुझे वह मैंने अपने लिए किया है albeit क्योंकि मैं एक गुक्ति ह OWN में अपना नाम मलेकर उसके पर मुझे शब्द प्रयोग किया है तो यहीं था मेरे नाम के स्थान पे प्रयोग उआ है तो सुशaurais बात यह भी पोश्वाच्प है ह टूद तीसरा बात के मैंने रिखा तुम यहां बैट हो यहां पर जो मैंने सर्भुना प्रयोग किया है तुम वो मैंने उस व्यक्ति के नाम के अस्थान का प्रयोग किया है जिसे मैं यहां बैटने के लिए बोल रही हूं अगर मैंने यह कहा है कि तुम यहां बैट हो तो सीधी सी बात है मैंने किसी व्यक्ति के लिए तुम शब्द का प्रयोग किया है बस मैंने उसका नाम न लेकर उसक पुरुषवाचक सर्वनाम है तो यह होता है पुरुषवाचक सर्वनाम लेकिन पुरुषवाचक सर्वनाम के वल इतना ही नहीं है पुरुषवाचक सर्वनाम तीन प्रकार का होता है कौन कौन से तीन प्रकार हैं इसमें सबसे पहले आता है उत्तम बोश उत्तम यानि बैस्ट बैस्ट यानि मैं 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 यानि वक्ता तो जित्रे भी सर्वनाम हमारे वक्ता के लिए प्रयोग हो लिए वह हमारे कहलाएंगे उत्तम अब वक्ता के लिए कौन जे सर्वनाम प्रयोग होते हैं जो बोलने वाला होता है वो किनी शब्दम प्रयोग करता है अपने लिए मैं, मुझे, मेरा, मैंने ये तो एक वचन है, इसका बहुत जम्ली होता है हम, हमे, हमारा, हमको आदे उत्तम पुरुष यानि कि मैं, मैं यानि वक्ता, वक्ता अर्थात बोलने वाला तो जो बात को बोल रहा है, जो बात को कह रहा है, वो अपने लिए जितने भी सर्वनाम का प्रियुक करेगा सारे उत्तम पुरुष में जाएंगे यदी बोलने वाला एक है एक पुशन है तो में से शुप होने वाले लेंगे लेकिन यदी बोलने वाल कई हैं एक से अधिक हैं तो обрат हम के लिए हम हम की अंदर अच्छा सेगेंड पार्ट आएगा इसका मद्याम पुरुष मद्याम यानि मेडियम मेडियम यानि की सुनने वाला सुनने वाला असार शुरुपता बोलने वाला मैं हूँ यानि बता और मेरी बात सुनने वाला यानि शुरुता तो हम अपने सामने वाले के लिए अपने बात को सुनने वाले के लिए जितने भी सर्वामों का प्रयोग करेंगे वो सब हमारे किसमें जाएंगे मद्याम पुरुष में जैसे तु, तुम, आप, तेरा, तुझे, तुम है, तुमने, आपका, आपका, आप, ठीक, एंड, थर्ड आएगा, अन्यपुरुष, अब, बोलने वाला मैं हो गया, उत्तम हो गया, भक्ता हो गया, सुनने वाला शोता हो गया, मध्यम हो गया, हम दो के अलावा, जो थर्ड परसन है, जो तीसरा विक्ती है, तीसरा विक्ती कौन हुआ, जिसके बारे में हम बात करेंगे, वो तीसरा विक्ती हुमारा जाएगा, अन्यपुरुष में, तीसरा विक्ती के लिए, तीसरा विक्ती के लिए, तीसरा विक्ती एक है, और पास में हैं, तो यह है, दूर है, और एक वचर हैं, तो रहे, है, पास में है, और वगचर है, तो यह, किसे, इंहें, यह पास वालों के लिए हैं, ये क्वाइं की इन कशनम लेकिन अगब दूर तो मुण वी और इने लिए अनेट बनेंगे स्से यह वह यह वे इसे उसे उसे उने इननए इन का उनका इनकी उनकी उन्हे passport तो यह हैं हमारे फुरुश्ंषमातः, चा becauseसनांवार हमारे टीज दकाटर होता है मध्यम और अन्यम्, मध्यम अन्यम याद करने में कोई दिक्कत नहीं होती, मध्यम यानि सामने वाला उन्य तीसरा, जो मेरे लिए प्रयोंगे मेडा के लिए प्रेख होंगे वो सब उत्तम में जाएंगे जो सामने वाले के लिए प्रेख होंगे वो सब मध्यम में जाएंगे और जो तीसरे वेक्ति के लिए प्रेख होंगे वो अन्य में जाएंगे अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं निजवाचक सर्मनाम को लेकर तो आगे बढ़ते हैं निजवाचक सर्मनाम के साथ वैसे साफ कर देती हूं आगे बढ़ते हैं निजवाचक सर्मनाम को लेकर निजवाचक सर्मनाम को लेकर आगे पर्सनल अपना निजवाचक सर्मनाम के और एक होता है आप जो मैंने अभी आपको बताया था लेकिन विड़मना यह है कि सर्मनाम के अंतर कभी यह जो शब्दमा आ यह तीन अलगलत कैटेग्रीज में यूज होता है तीन अलगलत तरीकी से हम इसका प्रयोप करते हैं जैसा अभी अभी आप में अन्य पुर्ष में भी आप लिखा हुआ था और अब मैंने निजवाचक में भी आप लिखा है तो मैं पहले आपको इन दौनों का अंतर बता देती हूं उसके बाद में इसको पेरिपाई करेंगी है तो हमने जैसे लिखा मैंने ये दू अलग अलग बाद के लिखे और मैंने दू अलग अलग बाद के होना है मैं आप शब्दे का प्रियो कि यह दौन वाट के बें आप शिश्रू हो रहे हैं लेकिन ईन दौनों में में जो बेसिक डिच्han organization क्या है कि हम जब यह लिखते हैं आप बले तो जग भला तो यहां पर बात हम सामने वाली से नहीं कर यहां पर हम किसी मध्यम पुरु शबाट नहीं कर रहा हैं यहां पर बात हम कर रहे हैं अपने लिए इस स्वैंद के लिए और यहां पर जो हम प्रयोग कर रहे हैं कि सिर्धे सीदा पर चल्दा है कि हम किसी सामने वाले से हमारे सामने कोई व्यक्ती है और उस व्यक्ती से हम कह रहे हैं कि आप यह ए मचरांब करिये हैं यहां पर हम अपने खुद के लिए प्रयोग करें तो बस इतना श्राइए नहीं है पुरुस्वाचक और निजवाचक ने के आधार पर हमारा आंसर बगलता है प्रयोंग के आधार पर इसकी कंडिशन बदलती हैं तो जैसे हम ने यहां पर प्रयों करते हैं तो तीसरी कंडिशन जो आती है वो आती है जब हम किसी को इंट्रोड्यूस कराते हैं जब हम किसी का परिचा कराते हैं जब हमारे सामने कोई अत्ति मौझूद होता है और उस अत्ति का प्रेव हमें किसी व्यक्ति से कराना होता है किसी तीसरे व्यक्ति से कराना होता है तब हम उसके लिए आप तो यहां पर जो मैंने आप शब्द का प्रयोग किया, वो मैंने ना तो सामने वाले के लिए किया, मतलब ना तो पुरुष के लिए सामने वाले मत्य पुरुष के लिए किया, और ना ही मैंने अपने लिए किया, मैंने यहां पर आप शब्द का प्रयोग किसके लिए किया, मह महात्मा गांदी हमारे देश के राष्ट पता हैं आपने अहिसा का पारण करते हुए आजादी की लड़ाई लड़ी तो यहां पर जो आप शब्द का प्रयोग हमने किया है वह ना सामने वाले के लिए ना प्रयोग के लिए वह हमत्मा वाली के लिए कि ठार्ड पर्संट के लिए क्रियोंकी मातबांख और मौने वाली मैं हूं सुनने वाले आप हैं और हम तीसरे भfar 숨ंदी के लिए प्रयोग झाल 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 मैंने परवाशा में क्या लिख्खा? जब आप शब्द का प्रयोग जैसे मैंने भी बताया कि आप शब्द तीन अनला कंडिशन प्रयोग होता है तो हम इसको उठाएंगे जब आप शब्द का प्रयोग स्वयम के स्थान पर हो इसके स्थान पर स्वयम के स्थान पर तब वो कहलाता है निजवा जसर नाम जैसे अपनी करनी पार उतरनी अपनी करनी का क्या हुआ स्वयम की करनी पार उतरनी यानि की बहुत ना पढ़ता है इससे लोकुक्तिकारत है कि अपने कर्मों का फल स्वयम ही बहुने पढ़ता है तो यहां पर जो अपनी शब्द है वो किसके लिए प्रयोग हुआ है स्वयम की अपने यहां पर तीन वाप के लिए जिसमें एक लिखा अपनी करनी पार उतरनी दूसरा लिखा तो आप ही भूजर मनाओ तीसरा आप अपनी घर जाएंगे यहां पर अपने शूप प्रयोग करते हैं तो जैसे मैं इसको तो आपको बता दिया कि अपनी कार्थ स्वयम की से है यहां पर आते हैं हम यहां पर हम तुम दी लिखा हुआ है आप भी लिखा हुआ है जब यहां पर दोनों सब्नाम मौझूद है और एक्जाम से कह वर इतना पूछ रहा है कि निम पर जो सेंटेंस है तुम आप ही बोजन बनाओ इसका क्या है तुम स्वयम ही बोजन बनाओ तुम स्वयम ही बोजन बनाओ इसका सीधा सा मतलब है आपको प्रयोग स्वयम के स्थान पर किया गया है जब आपको प्रयोग स्वयम के स्थान पर किया गया है तुसी दी सी बात ह वह वाजवाचक सर्मनाम के हलाएं तो अगर इसको हाइलाइट करके पूछा जाता तो मेरा आंसर सीधा-सीधा पुरुषवाचक सर्मनाम हो जाता लेकिन एक्जाम ने हाइलाइट नहीं किया है एक्जाम ने कुछ भी बोल्ड ही किया है और उसने सीधा-सीधा मुझसे अब अगला वाक है आप अपने घर जाएए यहां मैंने दो सर्मनाम फिर उठाएं हैं और सबसे बड़ी चीज कि दौनों इस सर्मनाम पुरुषवाचक में आएं और दौनों आपसे बने हुए हैं यहां में वही बात आएगी आप अपने घर जाएए यहां पर जो आप श अपने लिख्छा है हमने उसका अर्थ क्या है अपने घर जाये अर्था खुंक हो जाये आप स्वयम के घर जाये और जब आप शब्द स्वयम के लिए कि वो गया तो यह हमारा सीधह मैं बन गया हमें केवल एक लेन याद रखनी है कि जब आपका प्रयोग स्वयम के इस्थान पर होता है तो वह हमारा निजवाचक सरुनाम कहलाता है तीन अलगलग कंडिशन में इसका प्रयोग होता है यह मैं आपको बता ही चुकी हूँ इसलिए किसी भी कंफिजन को अपने दिमाग में जगह ना देते हुए आपको केवल इस लाइन को पकड़ाना है अगर आप इस लाइन को पकड़ाने तो आपका अंसर कभी गलत नहीं कि इसरा स्रवतरा में हमारो कि इगए हरो घरज्चर आप है कि इस moet कि इस Mr.. निश्चर रंनाम का इर्स नाम सी पता चल रहा है निश्च शय है निश्च जाए यानिकी बात पन्फरम्ड, ठीक, सीवी सी बात है, इन सर्मनामों से किसी बात की निश्च जित्ता का जोद होता है, निश्च जित्ता अर्थाद कन्फरमिशन, निश्च वाचक सर्मनाम का कारह है, किसी भी बात को निश्च करना अर्थाद कन्फरम करना, हमने जब 11 सब्सक्राइब लेकिए तो इसके अंदर हमने दो सब्सक्राइब ला ले थे यह और वहे इन दौमा में जो अंतर है वो यही है यह का प्रयों में कट्की लिए और वहे का प्रयों दूर देते बस तो जैसे हमने लिखा यह मेरा धर है अर्था बात निश्चित हुई तो यह हमारा सीरा सीरा निश्च वाज़ा सर्मा में जो गर्द की निश्चित ताका बहुत तरहरा है यह धर मेरा है वह तुम्हारी पुस्तक है यहां वी बात प्रिश्चित हो रही है लेकिन इस से पता चल रहा है कि पुस्तक हमसे दूर है तो हमने इसके लिए वहका प्रियुक किया और घर हमारे सामने है तो हमने यह का प्रियुक किया तो जब हम स्पास वाली चीज़ के लिए यह का और दूर वाली चीज़ के लिए वहका प्रियुक करते हैं और इस तरह से जब हम किसी भी बात को निश्चित करते हैं तो यह सर और वे मेरे कपड़े नहीं है मैंने इस वाट में एक शब्द डाला है नहीं को लेकर कई वर लोग लोग कंफूर्ण कंफ्यूस हो जाते हैं कि नहीं से बात निश्यत कहां होती है नहीं से तो नेगेटिविटी आती है लेकिन हाँ सच है नेगेटिविटी नकार अत्मक्ता आ नहीं है मतलब नहीं है तो बात निश्यत होगी तो भी निश्यवाजक सर्वनाम ही कहा जाएगा तो यह है वह है यह वे यह सब हमारे क्या है निश्यवाजक सर्वनाम और इनका काम क्या होता है किसी भी बात को निश्चित करना अगला अनिश्चे वाजे सर्णाव कर प्या होगा अनिश्चिता अनिश्चे अर्थाथ अनिश्चिता जो सर्णाव किसी बात की अनिश्चिता का बोद कराते हैं वे अनिश्चे वाजे सर्णाव कहलाते हैं अनिश्चा वाजे सर्णाव याली कि अनिश्च्ता का बोध कराने वाले सर्णाव किसी भी बात की अनिश्चिता बोध होता है इसके अंधर मैंने आपको दो सर्णाव निखाये थे कोई और कुछ तो हम पहले ही जमतिंग जोन में बेसिक अंतर क्या है कोई एक प्राणी वाचक सर्वनाम है जिसका प्रयोगम किसी प्राणी के लिए गर्पे है और कुछ एक वस्तु वाचक सर्वनाम है जिसका प्रयोगम किसी वस्तु के लिए गर्पे है इन दुखे अलावास में और कोई अंतर नहीं है तो जैसे अगर हम बोलते हैं कमरे में कोई सो रहा है कमरे में कोई सो रहा है जब मैंने यह सेंटेंस लिखा कोई तो सिर्य से वारिवों मैंने किसी विख्ति के लिश्य किया है कोई प्राणी है सोने वाला कंपर चल रहा है कि मैं किसीwen बात कर नहीं हो पारी है और निश्चित नहीं है तो अनिश्चित है कि अधिश्च निगल लिया है जब हमने यह बात के लिखा बालक ने लिखिया है तो बात है आलक में निगली लिए और वस्तु है तो हमने कुछ निगला है कि वालक ने क्या निगला है कि हम इस बात का पता में चल रहा हुं हमें तो यह अनिश्चित है गर के द्वार पर किसी ने रंगोली बनाई किसी ने रंगोली बनाई अब हमें किसी शब्द से यह तो पता चल गाए कि रंगोली बनाने वाला कोई प्राणी ही होगा वस्तू तो हो ने सकती लिए कि किस ने क्या इस बात का पता चलता है नहीं और जब इस बात का पता नहीं चलता तो यह अनिश्चत है किसी तरह से जब कोई सर्वनाम जब कोई शब्द किसी संग्या की अनिश्यत्ता का पता लगा बताते हैं किसी बात को निश्यत्त नहीं करते हैं किसी बात को अनिश्यत्त ही नहीं लेते हैं तब वो कहलाता है अनिश्य वार्चक सर्वनाम में इसमें कोई कुछ आते हैं लेकिन कंडिशन में हम किसी का प्रयोग्स में कर सकते हैं क्योंकि हमें इससे भी पता नहीं चलता कि हम बात किस चीज के बारे में कर रहे हैं किस वेक्ति के बारे बात कर रहे हैं इसके बाद आता है आपका प्रश्ण वाचक सर्वनाम के लिए हम आप से मिलेंगे अगले वीडियों नमस्का